हमारा क्वेश्चन है, consider the Atwood machine of the previous problem. The larger mass is stopped for a moment 2 seconds after the system is set into motion. Find the time elapsed before the string is tight again. अब क्वेश्चन देखो क्या बोल रहे हैं। देखो पिछले क्वेश्चन में हमें दे रखा था एटवुड मशीन थी, ये m1 मास था और ये m2 मास था। अब उसने क्या बोल रखा है कि लार्जर मास जो है उसको एक मोमेंट के लिए स्टॉप कर दिया गया है 2 सेकंड्स के बाद, ठीक है। तो हमें बताने कि tight, find the time elapsed before the string is tight, मतलब कितने टाइम में स्ट्रिंग टाइट हो जाएगी वापस। अब उसके कहने का मतलब देखो, जब वो 2 सेकंड्स तक ऐसे जा रहा था, ये मास हैवी था तो ये नीचे आएगा ना, तो ये जब ये ऐसे जा रहा था तो जब 2 सेकंड्स के बाद इसे क्या करा, इसे रोक दिया। अब ये जब रुका है, ये तो चल रहा था ना, तो ये चलता रहेगा चलता रहेगा। यहाँ पे मतलब यहाँ इस तरफ स्ट्रिंग क्या होगी, ढीली होगी थोड़ी, है ना, वो टाइट नहीं रही। जब इसको एक पल के लिए रोक दिया, इस वाले को एक पल के लिए रोक दिया, तो ये तब तक चलता रहेगा ना जब तक इसकी वेलोसिटी ज़ीरो ना हो जाए। फिर जैसी वेलोसिटी ज़ीरो होगी ये फ्रीली मूव करेगा ग्रेविटी के अंडर, तब स्ट्रिंग फिर से टाइट हो जाएगी। तो वो जो टाइम है टाइट होने का, वो टाइम बताना हमें कितने टाइम में वो टाइट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो, जब ये m2 मास वो एक मोमेंट के लिए रुकेगा 2 सेकंड्स के बाद, उसी सेम टाइम में जो m1 होएगा वो ऊपर की तरफ जाएगा। कब तक जाएगा, जब तक उसकी वेलोसिटी ज़ीरो ना हो जाए। तो मैं अगर फर्स्ट इक्वेशन यूज़ करूँ v equals to, मैं 2 सेकंड्स के बाद अगर उसकी वेलोसिटी निकालना चाहूँ कि उसकी वेलोसिटी क्या होगी उस वक्त जब m2 stop हो चुका होगा, तो v equals to initially वो ज़ीरो पे था, प्लस एक्सेलरेशन हमें दे रखा था पिछले क्वेश्चन में हमने निकाला था 3.27, टाइम हमें 2 सेकंड्स का मिला, ठीक है। तो हमारे पास फाइनल वेलोसिटी कितनी आई उसकी, 6.54 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब ये जो वेलोसिटी आई है, ये वेलोसिटी जब अचीव हो जाएगी m1 के द्वारा, मतलब m1 जब इतनी वेलोसिटी गेन कर लेगा तब m2 रुक जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो। जब ये इतनी वेलोसिटी गेन कर लेगा तब m2 रुक जाएगा। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अपवर्ड डायरेक्शन में जाने के लिए इसके पास और कोई फोर्स तो बची नहीं, क्योंकि इसे रोक दिया है, तो ये इसको खींचने के लिए कोई टेंशन तो बची नहीं स्ट्रिंग में। तो अब वो क्या करेगा, ग्रेविटी के अंडर, ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर वो मूव करेगा फ्रीली। तो इस बार वो जब रुक जाएगा तो फाइनल वेलोसिटी उसकी ज़ीरो होगी ना। वही सेम इक्वेशन अगर मैं यूज़ करूँ, फाइनल वेलोसिटी उसकी ज़ीरो होगी इस बार।
ज़ीरो होगी, ठीक है। इनिशियल वो इस इतने पे था, एक्सेलरेशन उससे -g का लगा, तो हमें t निकालना है। t कितना आ जाएगा यहाँ से, t आ जाएगा 6.54 अपॉन 9.8, कितना आया t, 2/3। तो 2/3 सेकेंड्स में वो जो स्ट्रिंग है वो टाइट हो जाएगी, ठीक है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।